दोस्तों, सपने देखना हमारे ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है और सपनों का हमारे भविष्य के साथ भी सीधा कनेक्शन होता है। सपनों से जुड़े बहुत सारे ऐसे तथ्य हैं जिन्हें हम अनदेखा नहीं कर सकते और सबसे बड़ी बात, हम चाहकर भी सपनों को कंट्रोल नहीं कर सकते। आप अपनी मर्जी से अच्छे या बुरे सपने नहीं देख सकते। हालांकि कुछ ऐसे सपने दिखाई देते हैं जो आपको सुकून और तृप्ति प्रदान करते हैं, जबकि कई ऐसे सपने भी होते हैं जिन्हें देखकर हम काफ़ी डर जाते हैं। अच्छे और बुरे सपनों का एक बहुत ही कॉमन स्वभाव होता है कि ये हमें याद रहते हैं, जबकि साधारण सपने हम नींद खुलने ही भूल जाते हैं। रात में सोते वक्त दिखाई देने वाले बुरे सपने हमेशा दिखाई देते हैं तो ये आपके मानसिक स्वास्थ्य पर बुरा असर डाल सकते हैं। ये हमें बुरी तरह से झकझोर देते हैं। हालांकि स्वप्न शास्त्र में कहा गया है कि सभी बुरे सपने बुरे भी नहीं होते। इसका सीधा सा मतलब यह है कि कुछ सपने हमें भविष्य में होने वाली शुभ घटनाओं का संकेत देते हैं, लेकिन हम उन्हें बुरा सपना ही मानते हैं। आमतौर पर हमें अच्छे और बुरे दोनों तरह के सपने दिखाई देते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें नियमित रूप से बुरे सपने दिखाई देते हैं। जिन लोगों को हमेशा बुरे सपने दिखाई देते हैं, उन लोगों के मानसिक स्वास्थ्य पर भी इसका बुरा असर पड़ता है। हालांकि बुरे सपनों से निजात भी पाया जा सकता है, तो इसके लिए कुछ उपाय होते हैं। यदि आप अक्सर बुरे और डरावने सपने देखते हैं तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। आप बहुत ही आसान उपायों को अपनाकर इनसे छुटकारा पा सकते हैं। सोने से पहले काले कपड़े में फिटकरी बांधकर सिरहाने तकिए के नीचे रख दें। यह एक बहुत ही प्रभावशाली उपाय है। इसके अलावा रात को सोने से पहले सिरहाने की तरफ किसी बर्तन में पानी भरकर रख दें। सुबह सोकर उठने के तुरंत बाद इस पानी को किसी भी गमले या घर से बाहर किसी साफ जगह में डाल दें। ध्यान रहे कि तुलसी, केला, शमी आदि में यह पानी नहीं डाला जाता। ऐसा करने से भी आप बुरे और डरावने सपनों से छुटकारा पा सकते हैं। इन उपायों से बुरे सपने नहीं आते और डर भी नहीं लगता है। तो ये थे ना दोस्तों बड़े ही आसान से उपाय। आप चाहें तो इनको जल्दी से करके और अपने बुरे सपनों से छुटकारा पा सकते हैं। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में बड़े ही महत्वपूर्ण के विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।